नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका और के क्लासिस में दोस्तों आज हम लोग घटना चक्र टेस्ट तीन को कवर करेंगे और यह जो भी टेस्ट सीरीज चल रहा है आपका BPSC, Pre, बिहार दरोगा, मैंस, यह ESI, फिर UPPCS लगबग इन सभी एगजामों के लिए यह महत्पुन टिस्ट सीरीज है क्योंकि इसमें यही सारे कुश्चन जो पूछे गए हैं प्रिविस यर की अलग-अलग एगजाम में उनका संकलन है आप क्या करें किसी एक जगे पर जैसे आपको कुश्चन मिलता है आप मेरे साथ में ही कहीं पर लिख लें जो भी ऑप्शन हो A, B, C, D फिर देखें कि इस चैप्टर में जो है आपको कितना मार्क्स आया है इस कुश्चन में आपके कितने मार्क्स आये और यह टेश्टी स्रीज जो है दूस्तों अलग-अलग सब्जेक्ट के लिए लगातार अब अपलोड होती रहेगी इसके लावा अगर आप अगर आप नए हैं तो आप klarz को अच्चे कवर करें फिर टेस्ट भी लगाए और अगर अपने तैयारी कर रंखी है तो आप लागातार जब भी आपको प्रर.टफे के सिंघ आप टेस्ट दे दीजिए 15 मिनिट 20 मिनिट लगेगा एट लिस्ट आपको पता चल जाएगा कि यह वाला टॉपिक मेरा ठीक है ठीक है दोस्तों और यदि आप अभी तक चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें पास वाले बेल आइकन को दबाएं वीडियो को अधिक श टेर करें चली शुरू करते हैं हमारा आज का टेस्ट है कि दोस्तों मारा पहला कुश्चन है अलाव दिन खेल जी के प्रशिद सेनापती में किसकी मंगोल के विरुद लड़ते हुए मिरते हो गई जफर खां अल्प खां नुसरत खां अलूक खां अब आप कहीं साइड में कॉपी में लिख लें इसका अंसर क्या होगा सवाल क्या है अलाव दिन खेल जी की प्रशिद सेनापतियों में किसकी मंगोल के विरुद लड़ते हुए मिरती हो गई तो देखिए मंगोल के विरुद लड़ते हुए मारा गया जफर खां ठीक है जो अलाव दिन खेल जी का सेनापती था ध्यान रखें अगला प्रसंदिकी क्या है कि रानी पदमिनी का नाम अलावदिन की चितोड विजय से जुड़ा जाता है तेक है रानी पदमामती जो है या पदमिनी लिखा है यहाँ पर तो उनकी पती का नाम क्या है महराणा प्रताप सिंग, रंजीत सिंग, अगला देखी क्या है उप्शन में? राजा मान सिंग, रणा रतन सिंग, तो देखिए, रानी पदमावती के पती का नाम है, राना रतन सिंग, ठीक है? यह क्वेशन ऐसे कई दफा की नाम में पूछा गया है? चलिए दोश्तों, अगला कुशन देखी क्या है? अगला प्रस्ण कहता है, अलाओ दिन के दक्षिन अभियान धन प्राप्ती के अभियान थे, ठीक है? फिर देखिए ये कहता है ये दक्षिन राजियों को कबजे में करना चाहता था इसका option देखिए किस प्रकार है कथन ए तथा आर दोनों सही और सही व्याख्या करता है फिर कहता है ए और आर दोनों सही व्याख्या नहीं करता है ए सही है आर गलत है ए गलत है आर सही है और आर में क्या है कि यह दक्षिन राजियों को कबजे में करना चाहता था जी नहीं कबजे में करना नहीं चाहता था क्योंकि यहां साफ साफ लिख दिया है दक्षिन अभियान धन प्राप्तिक अभियान थे इसलिए यह सही है और आर गलत है चलिए अगला कुशन देखी क्य पूछा गया है ठीक है कई एक्जामों में पूछा गया है तो ध्यान रखें अलाउदिन खिल जी के आक्रमन के समय देवगरी के साशक थे चलिए आगे बढ़ते हैं कि देखें दोस्तों अगला कोश्यन नंबर है इसमें सूची मिलान करना है ठीक है इस सूची मिलान करके आप इसका उत्तर क्या होना चाहिए जरूर कमेंट करके बताए चलिए कोश्यन नंबर 9 को देखेंगे और जिनको इस कोश्यन को सॉल्ब करने में समस्या होगी उन्हें बिल्कुल बता दिया जाएगा आप निश्चिंद रहें अगला कुशन देखिए क्या है दिये गए मानचित्र पर ध्यान दीजिए इस प्रकार से एक मानचित्र आया है ठीक है मानचित्र को देखें फिर कहता है देखिए क्या पूश्चन क्या पूशता है कि गुलाम और सिनापती था और दक्षिन भारत को इसी ने जीता था दक्षिन भारत तक बड़ा था ये ठीक है तो ये कौन होगा मलिक काफूर फिर देखे कुश्य नमबर टेन क्या कहता है कि सुल्तान के काल में खालसा भूमी अधिक पैमाने पर विक्सित हुई गयासुदिन बल्बन मुहम्मद बिन तुगलक अलाउदिन खिल जी फिरोजसा तुगलक तो देखिए इसका अंसर होगा अलाउदिन खिल जी ठीक है इसने क्या किया कि खालसा भूमी को जो है अधिक पैमाने पर प्रवर्तित किया टैक्सिस को बढ़ाया मुख्य तर धन प्राप्तिस का लक्ष था इसलिए इसने जो है दक्षिन भारत पर भी आकर्मन किया फिर देखिए किस सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि उसने भूमी कर को उत्पादन के पच्चास परतिशत तक कर दिया था बलबन मुहम्मद बिन तुगलक अलाउदिन खिल जी फिरोसा तुगलक तो ध्यान रखिए अलाउदिन खिल जी ने भूमी करको आधा कर दिया कई तफ़ा इस तरह से पूछा जाता है 50 परतिशत या आधा कर दिया अपना अगला कुश्यन देखी दूस्तों क्या है सेम कुश्यन वह सुल्तान जिसने बढ़ा कर भूराजस ओपच का 50% कर दिया अलाउदिन खिल जी चली आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न है राउदिन खिल जी ने दिल्ली में मुल नियंतरन प्रणाली लागू किया था कथन कारण में कहता है कि वह दिल्ली में अपने राजभवन के निर्मान में लगे हुए कारिगरों को कम बेतन देना चाहता था तो ऐसा कहीं भी कोई बात नहीं है कि वह अपने कारिगरों को कम बेतन देना चाहता था तो इसका आप अंतर समझ जाएं कि इसका उत्तर जो है केवल मतलब कथन सही है और कारण गलत है ठीक है चली अगला कुशन दिखी क्या है किस सुल्तान ने जहें बजार सुधार लागो किये थी धहन रखें बजार सुधार लागो किसने किया बश्यम्स में देखी क्या है जलालो दीन प्रणाली को भी लागू किया था और इसने जो है गोड़ा दाग चहरा लिखने की पर था ये सब काम जो है इसी ने किया था चलिए अगला कुशन देखिए है निम्न मुस्लिम बात्साहों में से किस एक ने मुल नेंत्रन प्रदति को पहली बर लागू किया अलावदिन खिल इसका जवाब आप द्यान रखे मून नेंत्र प्रणाली शुरू कि असा अलावदिन खिल जी ने ठीक है यदि पुछले बजार सुधार लागू किस ने किया तो वह भी अलावदिन खिल जी ही होगा देखिए कितना इंपॉर्टन कोश्यन कई दफा पूछा गया है चले आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्ण देखिए क्या है कि बजार नियंत्र प्रथा लागू किस ने कि थी गया सुधिन तुगलक अलावदिन खिल जी जलालुदिन खिल जी बलवन तो आपको पता है कि बजार नियंत्र बनानी लागू कि थी अलावदिन खिल जी ने नेक्ष्ट देखे, निमलेकित में से किस मद्यकालिन सासक ने सारजनिक वितरन प्रणाली परारम की अलाउदिन खिलजी, बलवन, फिरोसा तुगलग, मुहम्मद बिन तुगलग तो ध्यान रखें सारवजनिक वित्रण प्रणाली को सुरू करने वाला मद्दिकालिन साशक था अलाउदिन खिलजी ठीक है अलाउदिन खिलजी था जिसने की सारवजनिक वित्रण प्रणाली को सुरू किया था घरी अत्वा गरीकर लगाने वाला दिल्ली का प्रतम सुलतान कौन था बलवन, अलावदिन खेल जी, मुवम्मद बिन तुगलक, फिरोसा तुगलक तो यह जो है घरीकर और चरीकर ठीक है द्यान रखें यह लगाने वाला साशक था अलावदिन खेल जी घरी कर घरों पर लगाया जाता था और चरी कर जो दुधारू पशु होते थे उन पर लगाया जाता था नेक्स्ट कुश्यन है तेरे सो चो इस वी के बाद अलावदुन खिल जी के समय में दिल्ली के सुल्तानों तो था मंगोलों के बीच सीमा क्या थी? तेरे सो छे में व्यास रावी सिंदू सतलज तो ध्यान रखें तेरे सो छो इस भी में अलाउदिन खिलजी के समय में दिल्ली के सुल्तानों तथा मंगोलों के बीट जो सीमा थी यह सिंदू नदी तक थी ठीक है तो दोस्तों यह था अपना टेस्ट नमबर थ्री इसके बाद जो है अपना तो गलक वंस स्टार्ट होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें अधिक से देख सेयर करें और जब भी इस तरह गटेस्ट आता उसे लगाने की जरूर कोशिस करें धन्यवाद